तो दोस्तों, ठंड के मौसम में dandruff होने की समस्या आम हो जाती है। ये सिर्फ हमारे बालों को नुकसान ही नहीं पहुंचाती, बल्कि शर्मिंदा भी करती है। इसे दूर करने के लिए केमिकल युक्त शैम्पू, कंडीशनर का ज्यादा इस्तेमाल करने के बजाय कुछ अन्य उपाय किए जा सकते हैं, तो बालों को होने वाले नुकसान से बचाया जा सकते हैं। तो आइए जानते हैं कुछ टिप्स। सबसे पहला टिप्स है नारियल का तेल। जी हाँ, नारियल का तेल रूसी के लिए एक बेहतरीन उपाय है। नहाने से पहले चार पाँच चम्मच नारियल के तेल से मालिश करें और एक दो घंटे बाद बालों को धो लें। रात भर लगाकर भी छोड़ सकते हैं, इससे dandruff में राहत मिलती है। ऐसा शैम्पू भी इस्तेमाल कर सकते हैं जिसमें नारियल तेल हो। दूसरा उपाय है नमक। शैम्पू करने से पहले dandruff को साफ करने के लिए नमक बहुत कारगर है। नमक को स्कैल्प पर डालकर हल्के हाथों से रगड़े, इससे मृत त्वचा निकलने लगेगी। कुछ देर रगड़ने के बाद शैम्पू कर लें। आप पाएंगे कि dandruff पहले से काफी कम हो रहे हैं। जब भी शैम्पू करें, इस प्रक्रिया को अपनाएं, कुछ ही समय में dandruff से काफी हद तक छुटकारा मिल जाएगा। तीसरा टिप्स है नींबू का रस। दो चम्मच नींबू के रस को अपने बालों के स्कैल्प पर रगड़कर इससे अच्छी तरह से मालिश करें। फिर एक कप पानी में एक नींबू का रस मिलाएं। अब इस पानी से अपने बालों को साफ करें। ऐसा आप हफ्ते में तीन बार कर सकते हैं। और चौथा टिप्स है नारियल तेल नींबू का रस। जी हाँ, नारियल के तेल में एक चम्मच नींबू का रस डालकर इन्हें हल्का गर्म कर लें। अब इस तेल से अपने बालों की मसाज करें, फिर शैम्पू से अपने बालों को धो लें। ये प्रक्रिया आप हफ्ते में कम से कम दो बार जरूर करें। तो दोस्तों, आज का वीडियो अगर आपको पसंद आया हो और हमारे चैनल पर आप नए हो तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे और शेयर करना ना भूलें, क्योंकि आगे भी हम आप लोगों के लिए ऐसे ही टिप्स भरा वीडियो लेके आते रहेंगे।